कास्ट बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, विकास ही ज़रूरी है। कांग्रेस की खुद की जाति के आज तक हमें यही नहीं पता चला। आज सत्ता के अंदर जो श्री नरेंद्र मोदी जी बैठे हैं, उनके पास इस समय सबसे ज़्यादा पावर है। जो बदलाव ला सकते हैं उनको कोई ज़रूरत नहीं लग रही है, जिनके बस की कुछ नहीं है वो बांटने की राजनीति कर रहे हैं। राहुल गांधी जी को कहिए, अगर वाकई में किसी को परखना है, आप किसी को क्या कुछ घंटों में या एक दिन में जान सकती हैं? गरीब की झोपड़ी में जहां एक टाइम का खाना खाया है, वहां कम से कम छह टाइम खाना खाएं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं saugandh tv और मैं हूं आपके साथ राधिका शर्मा। बात की जाए कास्ट की, जी हाँ, जिस तरह से इस वक्त कास्टिज्म जो देश में फैल रहा है, कहीं ना कहीं देखा जाए तो समाज को पीछे की तरफ धकेला जा रहा है। जो विकास है कहीं ना कहीं पिछड़ रहा है भारत में, क्योंकि कास्ट की बात की जाए तो जातिवाद पे बात होती है और जब जातियों की बात होती है तो लोग आपस में जो है वो कहीं ना कहीं बढ़ जाते हैं। तो आइए बातचीत कर लेते हैं कि क्या कुछ कहना है, कास्ट जरूरी है या फिर देश का विकास जरूरी है।
हमारी तरफ से तो जी हम ये कहना चाहेंगे कि कास्ट बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, विकास ही ज़रूरी है। कास्ट की आप जनगणना करके या उसकी गिनती करके क्या करना चाहते हैं लोगों को बांटने के लिए? वो अगर आप बांटना चाहते हैं तो वो तो गलत है। और जो आज का एक लक्ष्य है विकास, वो ही ज़रूरी है। कास्टिज्म में कुछ भी नहीं है, शुरू से भारत में चलता आया है, सिस्टम चल रहा है, कोई डिस्टर्ब नहीं है। एक समाज का वर्ग बटा हुआ है, वर्गीकरण शुरू से चलता आया है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम जानबूझ के दिखाई जाती है, दिखाकर जनरेट की जाती है, नहीं तो उन चीज़ों की कोई आवश्यकता नहीं है। सिर्फ एक ही फोकस पे ध्यान होना चाहिए, विकास।
अच्छा, अगर बात की जाए जातियों की, जब जातियों की हम बात करते हैं, बहुत तरह तरह की जातियां निकल के आती हैं, तो क्या लगता है जब हम जातिगत जातिगत जन जनगणना जब हम करते हैं तो क्या कुछ देश को नुकसान होने होने वाले हैं? क्योंकि शुरू से जो सरकारें चली आ रही हैं उनका कहना था कि जातिवाद जनगणना जो है वो नहीं होनी चाहिए देश में।
बिल्कुल जी, उसके नुकसान बिल्कुल यही हैं कि मान लीजिए अभी तक जो चीज़ें छुपी हुई हैं, कुछ जातियां ऐसी हैं कि बहुत ज़्यादा पिछड़ी हुई हैं, लेकिन जब हम उसका आकलन करेंगे और सामने आएंगी, वो चीज़ें खुलेंगी, जो शक्तिशाली लोग हैं उनको पता चलेगा ये जातियां पिछड़ी हुई हैं, दबी हुई हैं, इनकी आबादी कुछ नहीं है, उनको दबाने के भी काम कर सकते हैं। लेकिन जो चीज़ें छुपी हुई हैं, S T, S C, O B C, जो भी चीज़ है सरकार के बंद लिफाफे में है, उसको बंद ही रहने दिया जाए, शैतान को बाहर ना निकाला जाए। हमारा तो यही मानना है ना, इसका कोई लाभ नहीं है। और जातियों में बांटकर रहने का कोई सिद्धांत ना था ना है, और ना ही इसकी आगे किसी चीज़ की ज़रूरत है।
तो जिस तरह से देखा जा रहा है कि इस वक्त जो है जितनी भी पार्टियां हैं, खास करके कांग्रेस, वो ये कहती है कि जहां जहां हम आएंगे जातिवाद जनगणना जो हम करवाएंगे, तो क्या लगता है क्या इससे वोट बैंक जो उनका बढ़ेगा इसलिए करवा रहे हैं या कोई और कारण हो सकता
पहले तो जी अगर हम कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस की खुद की जाति के आज तक हमें यही नहीं पता चला। पंडित नेहरू जी की बेटी इंदिरा गांधी, उनके पति फिरोज गांधी, बच्चे राजीव गांधी, फिरोज खान थे, लेकिन गांधी कैसे बने इतिहास में किसी को नहीं बताया गया। जब उनकी खुद की किसी जाति का नहीं पता, वो तो चाहेंगे यही जाति में बांटना। वो उनकी शुरू से ही एक ही नियम रहा है, वो क्या कहते हैं डिवाइड एंड रूल, अंग्रेजों वाला, आ, क्या कहते हैं उसे हम हिंदी में, बांटो और राज करो, फूट डालो और शासन करो, ये उन्हीं का काम है। वरना एक बात बताइए, आज सत्ता के अंदर जो श्री नरेंद्र मोदी जी बैठे हैं, उनके पास इस समय सबसे ज़्यादा पावर है, पूरे देश ने उनको बिठाया हुआ है, उनको ज़रूरत लग रही है। जो बदलाव ला सकते हैं उनको कोई ज़रूरत नहीं लग रही है, जिनके बस की कुछ नहीं है वो बांटने की राजनीति कर रहे हैं। ये बांटने की राजनीति बिल्कुल गलत है और खासकर कांग्रेस की मंशा तो शुरू से ही रही है। आज भी आप उठाकर देख लीजिए सोशल मीडिया पर, जहां जहां कांग्रेसियों का राज है वहां आप देखिए दबे और पिछड़े हुए या सिर्फ एक विशेष जाति वर्ग को फायदा पहुंचाने की ही राजनीति करते हैं, इसके अलावा और कुछ नहीं है इनके पास। शुरू से ही इन्होंने बांटा है, देश को बांटा, लोगों को बांटा, आज पूरे समाज को बांट रहे हैं और आज खुद बिखर चुके हैं। और जब बिखरा हुआ तो दूसरों को बिखेरेगा ही ना, वही काम आज हो रहा है।
है? साथ साथ में देखा जाए राहुल गांधी जगह जगह जा रहे हैं, पिछड़े वर्ग की आप बात कर रहे हैं, उनके साथ भी जाते हैं, उनके घर में जाके खाना भी पकाते हैं, खाना भी खाते हैं, जमीन पे बैठ के, साथ में खेतों में भी काम करते हैं, तो क्या लगता है वो सब वो क्यों कर रहे हैं?
ये सारा जितना भी ड्रामा होता है वो कितनी देर का होता है? कुछ घंटों का, ज्यादा से ज्यादा एक दिन का। तो राहुल गांधी जी को कहिए, अगर वाकई में किसी को परखना है, आप किसी को क्या कुछ घंटों में या एक दिन में जान सकती हैं? नहीं जान सकती। उसके साथ आपको कुछ समय बिताना चाहिए। तो उन्हें बोलिए गरीब की झोपड़ी में जहाँ एक टाइम का खाना खाया है वहाँ कम से कम छः टाइम खाना खाएं, कम से कम छः रातें तो सोएं, पता तो चले पीड़ा क्या होती है, फिर बात करें बदलाव की। जो खुद को नहीं बदल पाते, एसी गाड़ियों से उतर नहीं पाते हैं, बिना एसी के रह नहीं पाते हैं, चल नहीं पाते हैं, एक घंटे के लिए तो मैडम कोई भी, मैं कोई बंदा क्या, कोई भी सड़क बैठ पर, सड़क पर भी बैठ के खाना खा लेगा, उसमें क्या है। छः दिन बैठ के खा के दिखाए ना, तो उसको पता चलेगा कि सड़क पे बैठ के खाने वाले का दर्द क्या हो।
जिस तरह से बात चल रही है कास्टिज्म की कि देश में कास्टिज्म नहीं होना चाहिए, वाकई में कहीं ना कहीं देखा जाए तो ये जातिवाद जो है विकास को कहीं ना कहीं पीछे धकेल रहा है। ऐसा कुछ हमने बात की तो हमें ये समझ आया कि वाकई में जातिवाद देश में नहीं होना चाहिए, विकास की बात की जानी चाहिए। जिस तरह से मोदी कहते हैं कि मेरे लिए एक ही जाति, जिसे कहते हैं गरीब की जाति, उनका विकास होगा तो कहीं ना कहीं सारी जातियां खत्म होंगी। आपकी क्या राय है? अपनी राय हमारे साथ जरूर साझा करें। इन्हीं सब खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Saugandh TV. कैमरामैन किशन के साथ राधिका शर्मा।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।